आज के आनंद का फंडा के एपिसोड में सबसे पहले हम IRM Energy limited जिसका आईपीओ आने वाला है उसके रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। 2015 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी और इनका मेन काम है गैस डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड। इंडिया में इनके 48,000 से ऊपर डोमेस्टिक क्लाइंट्स है, 179 इंडस्ट्रियल यूनिट्स है एंड 248 कमर्शियल क्लाइंट्स ऑलरेडी बन चुके हैं। तो इनका जो क्लाइंट बेस है वो काफी डाइवर्सिफाइड है और काफी इंटरेस्टिंग दिख रहा है। अगर हम आईपीओ के इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो एटीन्थ ऑफ अक्टूबर को आईपीओ ओपन होगा, ट्वेंटिएथ ऑफ अक्टूबर को आईपीओ क्लोज होगा। जिस तरीके से रीसेंट ट्रेंड लग रहा है, बहुत ही जल्दी within two to three days IPO की लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशंस बनी हुई है। आईपीओ के लॉट साइज में 29 शेयर्स का रिटेल कैटेगरी में एक लॉट होगा 14,645 रुपीस का। एचएनआई स्मॉल कैटेगरी में 406 शेयर्स यानी कि 14 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा एंड एचएनआई बड़ी कैटेगरी के लिए 69 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। 480 से लेके 505 का इसका टोटल प्राइस बैंड होने वाला है। रिटेल में कट ऑफ प्राइस, एचएनआई की किसी भी कैटेगरी में अप्लाई करते वक्त आपको हमेशा अप्लाई करना होगा 505 का प्राइस बैंड। 545 करोड़ का टोटल आईपीओ का साइज है और पूरा का पूरा है फ्रेश इशू। देखिए पूरा आईपीओ फ्रेश इशू हो रहा है, ये एक पॉजिटिव पॉइंट होता है। एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टिंग है, 50% है क्यूआईबी के लिए, 35% रिटेल के लिए एंड बैलेंस 15% एचएनआई कैटेगरी के लिए होने वाला है। फाइनेंशियल्स की बात करें तो आप यहां पे नजर डाल सकते हो, टोटल एसेट्स 2020 में 267 करोड़ थे जो बढ़ते बढ़ते 792 करोड़ पहुंच गए थे मार्च 2023 में एंड रीसेंट फिगर जो जून 2023 का है 838 करोड़, अच्छी ग्रोथ रेट है। Revenue at the same time 2020 में 166 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 2023 में 1000 करोड़ के ऊपर का पहुंच गया था। अगर हम सिर्फ बात करते हैं 2020 और 2023 के बीच में रेवेन्यू की ग्रोथ रेट थी 90% की, पर उसी के अगेंस्ट में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2022 में था 128 करोड़ का एंड 2023 में 63 करोड़ पे रह गया। रेवेन्यू डबल हो गया, प्रॉफिट आधा हो गया ऑलमोस्ट। रीजन था रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से जितनी भी कमोडिटी थी, स्पेशली पेट्रोलियम से रिलेटेड जितनी भी कमोडिटीज थी, वहां पे नेगेटिव इंपैक्ट हुआ, जिसका जर्क हमें यहां पे देखने को मिल रहा है। मतलब इस कंपनी के लिए एक सिस्टमैटिक रिस्क होती है कि कभी भी इंटरनेशनल लेवल पे कोई कंफ्यूजन होता है तो इनकी बॉटम लाइन काफी इंपैक्ट हो सकती है। नेटवर्थ 2023 में 373 करोड़ के आसपास है। टोटल बोरिंग्स भी कंपनी की 146 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 321 करोड़ पे पहुंच गई है। पी रेशियो आईपीओ के आने के बाद 18.62 का रह जाएगा। मार्केट कैप 2000 करोड़ के ऊपर की, रिटर्न ऑन इक्विटी 18% का, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 14.19% का, डेट टू इक्विटी 0.93 का है। ज्यादा नहीं है, पर अगर आने वाले समय में कंपनी ने थोड़ा भी डेट लिया तो वहां पे दिक्कत आ सकती है। अगर हम लिस्टेड पीयर्स की बात करें तो पहला गुजरात गैस पी रेशियो 21 का, इंद्रप्रस्थ गैस जिसका पी रेशियो है 31 का, महानगर गैस जिसका पी रेशियो है 11 का and finally Adani total gas जिसका पी रेशियो है 124 का।
Direct apple to apple comparison नहीं है, पर मैंने आपको मेन पॉइंट्स यहाँ पे बता दी है। इससे पहले कि मैं इस कंप्लीट वीडियो के कंक्लूजन पर जाऊं, अगर अभी तक आपने जो हमने स्पेशल फ्राइडे को थ्री स्पेशल इलेक्ट्रिक स्टॉक वाला वीडियो निकाला था नहीं देखा है, लिंक ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है, देख जरूर लीजिएगा। अगर मैं इस कंप्लीट आईपीओ का कंप्लीट एनालिसिस करके फाइनल पॉइंट रखने की कोशिश करूं तो ये एक ऐसा आईपीओ है जो ओके ओके है, बहुत एक्साइटमेंट वाला आईपीओ नहीं है और बहुत खराब भी आईपीओ नहीं है। सबसे अच्छा पॉइंट इस आईपीओ का यह है कि ये पूरा का पूरा होने वाला है फ्रेश इशू। यहां पे as per sources grey market premium का चल रहा है टेन परसेंट के आसपास की, वही आज के दिन लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशंस बन रही है। मेरा पर्सनल डिसीजन में इस कंप्लीट आईपीओ में पहले दिन और दूसरे दिन किस तरीके से रिस्पॉन्स मिलता है हमें एचएनआई कैटेगरी में, उसके बेसिस पे लूंगा। अगर एचएनआई कैटेगरी में अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो शायद मैं इस आईपीओ को एचएनआई स्मॉल के लिए कंसिडर कर दूं, और अगर रिस्पॉन्स नहीं मिला तो या तो मैं अवॉइड कर सकता हूं, वंडा रिटेल कैटेगरी के लिए कंसिडर करूंगा। आज के दिन जो मेरी बेसिक स्टडी के बात है, टेन परसेंट के लिस्टिंग गेन की एक्सपेक्टेशन वाला आईपीओ है, जिसमें अगर मार्केट खराब हुआ तो फाइव टू सेवन परसेंट का लिस्टिंग लॉस भी हो सकता है। एवरेज सा आईपीओ हमें दिख रहा है। अब हम चलते हैं आनंद का फंडा के नेक्स्ट पार्ट पर, जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. General market trend अभी भी अप ट्रेंड में है, वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज कंट्रोल में है, पुट कॉल रेशियो वन के आसपास है, कोई भी क्लियर डायरेक्शन आपको नहीं दे रहा है। आज के दिन आपको ब्रॉडर मार्केट में काफी अच्छी रैली मिल रही थी, थाउजेंड से ऊपर स्टॉक एडवांस हुए, मतलब मार्केट में ब्रॉडर वाइज तो स्ट्रेंथ है, पर इंडेक्स वाइज मार्केट थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर दे रहा है। थर्टींथ ऑफ अक्टूबर के एफआईएस एंड डीआईएस के एक्शन की बात करें तो एफआईएस ने 317 करोड़ का परचेस किया था और डीआईएस ने 100 करोड़ के आसपास का सेल किया था। पर फिर भी अगर हम पिछले तीन महीने देखेंगे तो बैक टू बैक डीआईएस की तरफ से परचेस का फिगर मिल रहा है और एफआईएस उतना ही माल बेच रहा है, which is absolutely okay. Nifty में हम इंट्राडे पे जाए उससे पहले आपको देखना पड़ेगा कि आज के दिन डेली कैंडलस्टिक में आपको इनसाइड कैंडल मिल गई है, जिसका बहुत सिंपल सा मतलब ये होता है कि अगर यहाँ पे मार्केट में 19,800 का लेवल ऊपर के साइड में कटता है तो वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऊपर की साइड में मिल जाएगा, और अगर नीचे का लेवल कटता है तो यहाँ पे 19,680 का लेवल मान लीजिए, तो नीचे की साइड का आपको वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मिल जाएगा। जिस तरीके की इनसाइड कैंडल आज के दिन बनी है, देखिए कभी भी इनसाइड कैंडल एकदम टॉप पे बनती है या फिर एकदम बॉटम पे बनती है तब तो वो हमारे लिए एक रिवर्सल का काम करती है, पर जब बीच में बनती है उस समय हमें risk to reward ratio one is to one का ही रखना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे बनी, यहाँ पे आपको वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आराम से मिल गया था, यहाँ पे बनी बीच में वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो बन गया था। इन दी सेम वे आज के दिन आपको वापस से इनसाइड कैंडल मिल रही है, तो कल के दिन इंट्राडे में काम करने के लिए मैं कोई भी प्री कंसीव्ड नोशन लेके नहीं जाऊंगा, जिस तरीके का डायरेक्शन मुझे मार्केट दिखाएगा वैसे मैं काम करने की कोशिश करूंगा। इवन अगर हम इंट्राडे का पांच मिनट में चार्ट देखेंगे तो चार्ट भी हमें यही बता रहा है, कल ट्यूसडे भी है तो एक कंफ्यूजन का दिन हो सकता है, बोथ डायरेक्शन वाला दिन हो सकता है, तो लेवल्स का ध्यान रख के लेवल्स के अकॉर्डिंग काम करना हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में डेली कैंडलस्टिक में आपको कोई भी इनसाइड कैंडल नहीं मिल रही, एक कंफ्यूजन वाली कैंडल मिल रही है, तो यहां पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल हो जाएगा। मैं पंद्रह मिनट के चार्ट में आपको बता देता हूं, ऊपर की साइड में हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा ये वाला, आप राउंड फिगर में मान लीजिए 44,570, जैसे ही ये ब्रेक होता है मार्केट में बैंक निफ्टी में स्ट्रेंथ दिखती है और आज के दिन का लो यानी कि 44,000 के नीचे मार्केट में हमें थोड़ी सी वीकनेस दिखती है एंड 44,000 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम कर सकता है। बीच में देखिए अभी क्या हो रहा है मार्केट में, ब्रॉडर मार्केट में तो स्ट्रेंथ है, इंडेक्स वाइज अगर आप ज्यादा काम करने की कोशिश कर रहे हैं तो फंस रहे बिकॉज दोनों साइड के डायरेक्शन, मार्केट थर्सडे को नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया। तो इस तरीके के जिगजैग के एक्शन जब मार्केट में मिलते हैं स्टॉप लॉस हिट होने के काफी चांसेस होते हैं। इसीलिए स्टॉक स्पेसिफिक काम करना एक दो दिन के लिए बेटर रहेगा जब तक मार्केट हमें एक क्लियर डायरेक्शन देने की इनिशिएशन नहीं कर देता। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Happy learning and I will see you very soon. Secret of money making batch 2.0 का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। Open for all free Telegram channel को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। कभी मार्केट में अगर एक्चुअली कोई मोमेंटम नहीं आ रहा, कुछ ज्यादा एक्शन नहीं हो रहा, तो instead of making a complete video I will start uploading it on Telegram free open for all channel. Happy learning and I will see you very soon.